दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज मैं टू टू थ्री का पे टू टू फोर का पेपर अपलोड करूंगा। मैं 2015 और 2016 का पेपर, पहले मैं 2015 का पेपर अपलोड करूंगा, उसके बाद 2016 का पेपर अपलोड करूंगा। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगी कौन कौन सा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इनमें से जो आपको प्रिपेयर करने हैं, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, जो हर एग्ज़ाम में तकरीबन तकरीबन आते ही हैं। इसमें जो आपका paper two two BLI-224 का पेपर है, ICT fundamentals, ये आपके डेढ़ घंटे का पे, पेपर होगा। इसमें आपके थर्टी फाइव मार्क्स होंगे। पहला पोर्शन जो होगा वो इसमें आप आपको तीन ही क्वेश्चन करने हैं, पाँच में से तीन क्वेश्चन करने हैं और हर क्वेश्चन के पाँच मार्क्स हैं और हर क्वेश्चन को पाँच सौ वर्ड्स में इसका आंसर लिखना है। पहला क्वेश्चन आया था explain the major components of computer. Computer के मेजर कंपोनेंट्स क्या है। ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, ये आया था और ये क्वेश्चन रिपीट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बेसिक कंप्यूटर बेसिक से रिलेटेड है। ये आपके एग्ज़ाम में अगर पाँच मार्क्स का नहीं आ जाएगा तो दो मार्क्स का आ ही जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा क्वेश्चन आया था describe the various database management architecture. ये जो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके नेट एग्जाम के लिए भी, आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ना डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो आप इस टॉपिक को ज़रूर पढ़िएगा। जब मैं, जब हम आगे जाएंगे इसी पेपर में तो इसमें से एक और क्वेश्चन आ जाएगा, दो, दो मार्क्स का क्वेश्चन है, वो भी डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पर ही है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Describe the enumerated different different communication protocols, बहुत से मतलब आपको डिफरेंट इन्यूमरेट करने हैं, एक्सप्लेन करने हैं डिफरेंट कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल्स, और डिस्क्राइब इंटरनेट प्रोटोकॉल, और इंटरनेट प्रोटोकॉल भी आपको डिस्क्राइब करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, इस एग्ज़ाम में भी, इग्नू एग्ज़ाम में भी और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी ये क्वेश्चन आते जाते हैं। फिर चौथा क्वेश्चन आया था explain how digital signal works, ठीक, इसमें भी पांच मार्क्स के थे, डिजिटल सिग्नल किस तरह वर्क करता है। फिर पांचवा क्वेश्चन आया था discuss the architecture of search tool, search tool का आर्किटेक्चर क्या है, किस तरह इसका डिज़ाइन है, इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसका आर्किटेक्चर क्या है, यह आपको एक्सप्लेन करना है। ठीक, तो ये पहला पोर्शन आया था जिसमें पांच क्वेश्चंस आए थे, जिसमें से आपको तीन क्वेश्चंस करने हैं और हर क्वेश्चन के पाँच पाँच मार्क्स आए थे। तो पहले पोर्शन में आपके पंद्रह मार्क्स आ जाते हैं। जो दूसरा पार्ट आया था उसमें से आपको दस क्वेश्चन आए थे 2015 में और दस के दस ही करने हैं और हर क्वेश्चन के दो दो मार्क्स हैं।
इसमें जो पहला क्वेश्चन आया था वो बार कोड रीडर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, या आपके पाँच मार्क्स का क्वेश्चन भी आ सकता है, तो ये भी आपको ध्यान से पढ़ना है। डब्ल्यू मैक्स ये नया ही क्वेश्चन आया था, आमतौर पे क्वेश्चन नहीं आता है तकरीबन तकरीबन। फिर तीसरा क्वेश्चन आया था formatting page in library office writer, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और चौथा क्वेश्चन जो मैंने कहा था कि नेटवर्क डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ये दो, दो पहले पाँच मार्क्स का भी आया था, अब इसके रिलेटेड जो क्वेश्चन है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के, ये दो मार्क्स का क्वेश्चन भी आया था। फिर पांचवा क्वेश्चन आया था मल्टीमीडिया स्टोरी बोर्ड, ठीक। फिर छठा क्वेश्चन आया था स्टार टोपोलॉजी, इसमें जो टोपोलॉजीज हैं वो आपको पढ़ने हैं, स्टार मैश इसमें से आ सकते हैं, कोई भी टोपोलॉजी आ सकती है। फिर सातवां क्वेश्चन आया था फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, मैसेज के रिलेटेड है, ये भी आपको बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। फिर इलेक्ट्रॉनिक टेक्स्ट मैसेजिंग जिसमें आपके जीमेल ईमेल आ जाते हैं, ये भी आपको इम्पोर्टेंट, ये भी ये टॉपिक भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। फिर हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ये भी मैसेज से रिलेटेड है, ये भी आपको ध्यान से पढ़ना है। और मेटा सर्च इंजन और सर्च इंजन के बारे में क्वेश्चन आ ही जाता है, पाँच मार्क्स या दो मार्क्स का। तो ये क्वेश्चन आ, आ गए थे, इसमें से आपको आ, सब के सब करने हैं। आ, हर क्वेश्चन के दो दो मार्क्स हैं और 200 वर्ड्स में कम से कम इनका जवाब लिखना है। टाइम मैनेजमेंट भी इम्पोर्टेंट है, ज़्यादा भी नहीं लिखना है, कम भी नहीं लिखना है। टाइम मैनेज करना चाहे मैनेज करना होगा। डेढ़ ही घंटे का पेपर है तो ध्यान से ज़्यादा लेंथी भी नहीं लिखना, शॉर्ट शॉर्ट आंसर्स लिखने हैं। ये हिंदी पोर्शन है हिंदी वालों के लिए, और आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका और ध्यान से पढ़ सकते हैं कि कौन कौन सा क्वेश्चन आ सकता है, तो आप ध्यान से इसको देख सकते हो। तो पहला पोर्शन 500 वर्ड्स में आपको लिखना है इसका जवाब, तीन ही क्वेश्चन करने हैं पाँच में से। फिर दूसरा पार्ट है जिसमें आपको 10 के 10 क्वेश्चन करने हैं, 10 के 10 क्वेश्चन करने हैं और हर क्वेश्चन के दो मार्क्स हैं और 200 वर्ड्स तक इसका जवाब लिखना है। टाइम मैनेज करना होगा आपको, आप अगर लिखते जाओगे तो टाइम मैनेज नहीं होता है, तो टाइम मैनेज करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आप देख सकते हो इन क्वेश्चंस को अब गौर से देखिए ताकि आपको फ़ायदा मिल सके। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे और मैं आगे भी आपके question paper अपलोड करूँगा, क्योंकि एग्ज़ाम तो कंटिन्यू चलता चल रहा है। मुझे खुद भी एग्ज़ाम है, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ, इसीलिए आप थोड़ा देर होता है पेपर अपलोड करने में। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इससे हिम्मत मिलती है, आगे भी मैं आपके लिए वीडियो अपलोड करता जाऊँगा। ठीक, बाकी वस्सलाम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज मैं टू टू थ्री का पे टू टू फोर का पेपर अपलोड करूँ।